आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे one of the penny stock जो पावर सेक्टर में धूम मचा रहा है। शेयर धारकों के लिए अच्छी खबर, साथ साथ में अगर आप रातों रात लखपति बनना चाहते हैं तो दोस्तों स्टॉक को लोअर लेवल पर खरीदिए, ओवरबोट जोन में मत खरीदना, ये गलती कभी मत करना। हमारा चैनल इस बात को बड़े आसानी से समझाने की कोशिश करेगा टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से। मार्केट कैप की दृष्टि से बात करें, हम कंपनी की बात कर रहे हैं Rattan power की, और स्मॉल कैप कंपनी है, 3000 करोड़ की कंपनी है करीब करीब, और हर एक दिन करीब एक दशमलव चार लाख, एक दशमलव चार करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज होते हैं। रिवेन्यू की दृष्टि से देखा जाए, ईयरली ट्रेंड एक स्टडी है, थोड़ा सा लास्ट के दो सालों में रिवेन्यू में थोड़ी सी कमी आ रही है। अगर देखें तो यहां पर पैट की भी बात की जाए तो एक साल पॉजिटिव रहा है, बाकी तीन साल नेगेटिव है, तो ट्रेंड जो है नेगेटिव तरह से डायरेक्शन में जा रहा है। एवरेज यहां पर करीब करीब 1.3 थाउजेंड के आसपास लॉस है एवरेज का। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखा जाए तो यहां पर एफआईआई की अभी होल्डिंग लैग कर रही है। जब एफआईआई इसमें होल्डिंग बढ़ाना शुरू करेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। पब्लिक के पास 41% और डीआईआई के पास 13% की होल्डिंग है इसमें। यहां पर गवर्नमेंट बहुत सहूलियत दे रही है, पर्टिकुलरली जो कोल बेस्ड एनर्जी सेक्टर है, पावर ट्रांसमिशन के रेफरेंस में डिमांड बढ़ रही है। टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से बता रहे हैं Rattan power अभी थोड़ा गिरेगा और गिरते हुए ये अच्छा मौका रहेगा जो लोग शुरू में रैली को मिस कर गए थे। ये आपके लिए केस स्टडी लेके आए हैं कि क्या फंडामेंटल परफॉर्मेंस है इनकी अदर कंपेटिटर के साथ में। तो Rattan power को अगर देखा जाए, इन्होंने एक साल में 140% का रिटर्न दिया है, वहीं अदानी पावर ने 313% का रिटर्न दिया है। टाटा पावर नेक्स्ट कंपटीटर 186% का रिटर्न दिया है। तो देख सकते हैं रिटर्न की दृष्टि से काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। हाउएवर अगर आप यहां पर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो Rattan power ने नेगेटिव 941 का रिटर्न दिया है और वहीं पर सबसे ज्यादा एनटीपीसी ने जो है पॉजिटिव net profit दिखाया है। पर एनटीपीसी क्योंकि आपको ये रिटर्न शेयर में कम मिलते हैं, इसमें इसमें आपको एडवांटेज का मिलता है, डिविडेंड बहुत ज्यादा रहता है। We are very bullish in Rattan Power, this will trigger a positive momentum. इसके लिए नए सोर्स ऑफ रेवेन्यू ढूंढ रहे हैं, ट्रांजैक्शन बेस में कमीशन बेस मार्जिन इंप्रूव होगा, जिसके चलते हुए इनकी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आगे बढ़ेगा। आइए जरा चलकर सबसे पहले इसका देखते हैं। तो देखिए, जब पॉजिटिव मोमेंटम शुरू हुआ था तीन रुपए साठ पैसे के आसपास से हाई गया चार छह रुपए के आसपास। कंसिस्टेंटली बुलिंजर बैंड के बाहर कैंडल बनना अच्छा साइन नहीं है, फ्रेश एंट्री नहीं ले सकते। यहां पर सत्तर कब तक चला गया था बुलिंजर बैंड, ये ओवरबोर्ड जोन में है, थोड़ा सावधान रहिएगा। कुछ लोग अगर इसमें ट्रैप हो गए हैं बिटवीन छह रुपए से लेकर पांच रुपए पचास पैसे तक, अगर ये कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट लगता है तो कहां जाएगा, अगला क्वेश्चन ये बनता है। सबसे पहला जो सपोर्ट है इसका चार रुपए साठ पैसे के आसपास है, अगर वो टूटता है तो चार रुपए चालीस पैसे, तो ये एक रेंज मान के चलिए चार रुपए साठ पैसे से चार रुपए चालीस पैसे का पहला रेंज रहेगा जहां इसको सपोर्ट मिल सकता है।
सुपर ट्रेंड की दृष्टि से भी पांच रुपए का सपोर्ट है। आरएसआई का लेवल अगर सत्तर के ऊपर है तो आपको खरीदना नहीं चाहिए एज रिटेल इन्वेस्टर। यहां देखिए चार रुपए सत्तर पैसे के ऊपर इसका आरएसआई सत्तर के आसपास चला गया था। यहां खरीदने की हमारा चैनल सलाह नहीं देगा इस स्टॉक को, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है। यहां पर गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था, बट उसके बाद में जो डिप आया है इसने इसको निस्तो नाबूद किया है गोल्डन क्रॉसओवर को। ये अभी शायद नीचे की तरफ को थोड़ा प्रेशर में रहेगा। वैल्यू बाय निवेश करने के लिए आपको थ्री लेवल हमेशा निवेश करने चाहिए, ट्रायंगल पैटर्न इंप्लीमेंट करना चाहिए ताकि आपको लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रहे। सबसे पहला निवेश जो हमने बताया सपोर्ट, और उसके बाद में अगर आप तीन रुपए के आसपास अपने पास कैश रखें तो अच्छा रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। Please consult financial advisor before investing in trading. और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।